हाँ जी, तो idioms and phrases का आज दसवां दिन है और आज हमें जो idioms लर्न करनी है उनका भी दर्शन करते हैं, उनको भी समझते हैं। तो जो आज की हमारी पहले इडियम है that is a sore point. A sore point. शोर का मतलब तो क्लियर है, शोर का मतलब शोर शराबा से ले लोगे ना, समझ जाओगे। शोर मतलब शोर शराबा, पॉइंट ऐसा कोई मुद्दा, ऐसा कोई पॉइंट, ऐसा कोई बिंदु, ऐसा कोई चीज जिस पर शोर मच जाए, जिस पर शोर मच जाए, ऐसा कोई पॉइंट, ऐसा कोई मुद्दा जिस पर शोर मच जाए, उसे ही कहा जाएगा अ सोर पॉइंट। यानी ऐसा कोई मुद्दा जो किसी को नाराज कर दे। अच्छा, ऐसा कोई मुद्दा जिस पर शोर मच जाएगा तो शोर मचेगा तो लोग नाराज होंगे कि नहीं नाराज होंगे? ऐसा कोई मुद्दा जिससे आप, आप नाराज होगे तो आप शोर मचाओगे कि नहीं मचाओगे? तो ऐसा कोई मुद्दा जिस पे आप शोर मचा रहे हो, इसका मतलब आप उससे नाराज हो गए हो। तो an issue which makes someone angry, ऐसा मुद्दा जो किसी को नाराज कर दे। जैसे her past mistakes are a sore point in their relationship. उनके रिलेशनशिप में, उनके संबंधों में जो उनका पास्ट गलतियां हैं वो क्या हो चुकी हैं, सोर पॉइंट हो गई हैं, विवाद का जड़ हो चुकी हैं, नाराज कर देने वाले मुद्दे हो चुके हैं। ठीक है, a sore point. Next idiom is acid test. Acid test mean से क्या होता है? कठिन परीक्षा। क्लियर? एसिड टेस्ट यार, एसिड जैसा टेस्ट अगर होगा, एसिड तो खतरनाक होता है ना, और खतरनाक परीक्षा फिर, और खतरनाक परीक्षा का मतलब कठिन परीक्षा। और ये कब होती है? Evaluation of something to determine its true quality. कठिन परीक्षा तब होती है जब किसी की ट्रू क्वालिटी को, उसकी ट्रू वैल्यू को फाइंड करना हो, डिटरमाइन करना हो, तब होती है एसिड टेस्ट। तो hard examination, difficult examination, evaluation of something to determine its true quality, examination of true quality, ये होता है acid test. Beat the air. What is beat the air? Beat the air, हवा को पीटो। बीट मतलब पीटो, हवा को। अच्छा, हवा को पीटना क्या लगता है? पीटा जा सकता है? हवा को पीटा जा सकता है? नहीं। इसका मतलब है वो जो भी पीट रहा है हवा को, उसका प्रयास क्या हो रहा है? निष्फल हो रहा है, उसका प्रयास बेकार है, क्योंकि हवा को तो वो पीट ही नहीं सकता। तो बीट द एयर का मतलब है टू मेक यूजलेस एफर्ट, बेकार कोशिश कर रहा है यार, हवा को पीटा जा सकता है? नहीं पीटा जा सकता ना, तो फिर काहे लिए पीट रहे हो हवा को? हवा को पीट रहे हो मतलब बेकार कोशिश कर रहे हो, निष्फल प्रयास कर रहे हो। ठीक। Next idiom is beat a dead horse, मरे हुए घोड़े को पीटना। अब लो, एक तो मरा हुआ है, उसको पीट रहे हो। अच्छा, मरे हुए घोड़े को पीटोगे तो क्या बहुत महान कार्य होगा? उससे कोई अर्थ निकलेगा? उसका कोई परिणाम निकलेगा? नहीं ना। तो फिर से व्यर्थ प्रयास कर रहे हो। अगर घोड़े ने कोई गलती कर भी दिया, आप उसको सुधारना चाह ही रहे हो और वो मर चुका है, तो उसको पीटने से आपका प्रयास सुधारने का सही रहा नहीं ना, बेकार का प्रयास है भैया। तो टू मेक यूजलेस एफर्ट, व्यर्थ प्रयास करना, beat a dead horse. By the book, by the book, इसका क्या मतलब है? अब अगर कोई चीज बाय द बुक, बाय का मतलब होता है ना के द्वारा, बुक के द्वारा, अगर कोई चीज बुक के द्वारा की जाए, मतलब बुक की हेल्प से की जाए, बुक के माध्यम से की जाए, तो वो चीज क्या की जाएगी? वो चीज गलत नहीं होगी, वो चीज नियम से होगी। क्योंकि बुक के माध्यम से करने का मतलब है कि नियम से कर रहे हो, तो बाय द बुक का मतलब ही होता है नियमानुसार, exactly according to the rules. Dear, I hope कि आज की ये पांचों idioms आपको जरूर लर्न हो गई होंगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बता दे रहे हैं, भूलना मत, सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। अपना ख्याल रखना।